हेलो लागो अपका हमारी आज की एस वीडियो मेरी आज हम बनाने जा रहें कोल्ड सोल्डर स्लीप्स. लिए बनाने के लिए हमने पहले असमेन की कटिंग कर लिए इयों आकिनस नॉर्मल स्लीपम कर लिएहन निचे भाइंच पुर्क नॉर्मल हो स्लीप के तरह हमने की कुट्टिंग कर लिए है इसके बाद में इसके इधर साइड से दो इंच ले रहें और इधर साइड में दो इंच में तड़ींगे इस तरीके से तो इसके आगे का हमारा 3 इंच बचा है और इसके मीचे साइड हम रखेंगे 1.5 इंच यह वाले निसान को यहां से इस तरीके से मिला लेंगे इस तरीके से मार्किंग कर लेने के बान इसके हम कटिंग कर लेंगे तो असकर की कटिंग हमने कर लिए उसके बाद में कपड़े के ऊपर रखकर इसी तरीके से हम कपड़े पे इसकी कटिंग कर लेंगे तो इसकी कटिंग हमने कर लिए इसके बाद में इसकी सिलाई करेंगे और सब्सक्ते पहले यहां पर रखते वे इसके पूरे किनारे पर हम सिलाई लगा लेंगे तो हमने इसके दोनों किनारों पर सिलाई लगा लिए उसके बाद में आस्पीन को पलट कर हम सीधा कर लेंगे तो पलट जाने के बाद में इसके दोनों किनारों पर हमने सिलाई लगा लिए उसके बाद में इसके किनारे पर हम लास लगाएंगे तो इसके किनारे पर ऐसे बराबर मिलाकर रखना है और यहां पर लेस लगा लेने है तो यह हमारी अस्पीन बनकर तयार हो गई है इसके बाद में इसको हम अपने ब्लाउज में लगाएंगे तो हम देसे ब्लाउज भी कंपलेक कर लिया और यह हमारी असपीन तो चंधै के ऊपर से हम आगे के साइड दो इंश निश्ण लगाएंगे जैए उसी तरीके से पीछे की साइड पी दो इंश निश्ण लगाएंगे उसके बाद इस इसासतीन को यहां पर रखेंगे और इसके उपर हम सिलाई लगा लेंगे उसे तरीके से दूसरी साइड पर इसे मिला कर रखेंगे और इसके उपर सिलाई लगा सिजाई तो हमारी आस्पीन लगकर टैड़ी हो गई है और यह इसका फाइनल लुक कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो